अर्विन केजिवाल तो कह रहे हैं कि आपका पैसा कहां जा रहा है मन्रेगा का आपने पैसा कम कर दिया है राज्यों को मिलने वाले टैक्स का पैसा कम कर दिया है और आप राज्य सरकारे जो अपने तरीके से स्कीम चलाती है रेवडी का जिसे आप कहते हैं मुस्त मुस्त का कहते हैं उस पर आप रोक लगाने की कोशश कर रहे हैं वो कह रहे ही तो जनकल्यान है मनोज。 अगर आप केंद्र सरकार की योजनाओं को याद करें तो हम आपको याद कराते हैं आयुश्मान योजना जो इस देश के 55 करोड लोगों पर लागू होती है अगर उनके एक परिवार में उनका माता पिता उनका बेटा बेटी बहू सास जो भी बिमार होता है उसको पांच लाख रुपे परिवार एक फ्री इलाज की बिवस्था है दिल्ली छोड़ करके हर लगभग लागू है एक दो राज्य और नहीं लागू कर रहे हैं आप समझ लीजिए इसमें किसी व्यक्ति का नाम नहीं है इसमें नहें कटेगरी है जो भी व्यक्ति उस कटेगरी में आता है उसको आयोश्मान योजना मिलती है उज्वला इसकीम हमने घर-घर फ्री गैस जब देने की बात करी तो हिंदु हो, मुसल्मान हो, सिख हो, इसाई हो इस आधार पे नहीं किया हमने उसको एक गरीबी के आधार पे समाजी के स्टेटस के आधार पे किया इसके बावजूद भी जब डीजल पेट्रोल की कीमते आसमान चू रही थी तो सभी के लिए ये नहीं सोच के कि उसको मनोस्तिवारी देल डीजल भरवाएंगे या संजे सिंग डीजल भरवाएंगे हमने सब को दो-दो बार पांच रुपिया, दस रुपिया, प्रतिल लीटर और तब भी हमने एक ही कटेगरी रखी कि इस देश के तवाम लोगों को एक साथ देंगे, कटेगरी बनाएंगे तो कटेगरी का पालन करेंगे लेकिन वहीं रेवडी शब्द जो आया है उसका एक्जामपल कहा मिलता है इसी दिल्ली में कहा गया पानी माफ बिजली हाफ अब आप ही बताईए कि क्या दिल्ली में पानी माफ है 20,000 लीटर पानी माफ है, पानी सबका नहीं माफ है, और पानी के बड़े बड़े बिल आते हैं, कहा क्या गया था? पानी माफ बिजली हाफ, 400 सो यूनिट तक लोगों का हाफ है लेकिन ये सबके बावजूद किसको फाइदा हो रहा है क्या आपने जिनको कहा था वादा किया उनको दिया नहीं पहले कुछ और कहते हैं बाद में कुछ और बदल जाते हैं इसी को मुझे लगता है कि रेवडी बाटना कहते हैं यमुना सा साथ गोता लगाएंगे यह रेवडी बाटना है क्योंकि उसके बाद साड़े साथ साल हो गए यमुना जी का कोई खैगबर लेने वाला नहीं है वाइफाई लगा देंगे पुरी दिल्ली में कहां वाइफाई काम करता है आप बताईए अगर मेट्रों में काम करता होगा रिल यह कोट ने जो टिपणी की है वो बहुत महत्पुण है और जैसा आपने अभी कहा उससे ज्यादा परिसान आबादी पार्टी हो सकती है क्योंकि आम आदमी पार्टी जूट बोलने की मसीन एक अपने हां रखी है जिनका नाम है अरविंद केजरिवाद वो जूट बोलने क कि मसीन कोई भी गुरेज नहीं करती है अगर किसी का 56 इंच का सीना है तो किसी ने 56 इंच की जीव रखी है जो चाहे बोल दो अभी-भी में सुन रहा था कि गुजरात के लोगों को जो चाहेगा उसको हजार रुपिया और पक्का यह हमेसा एसे ही बात कहते हैं और बात में कोई चाहिए नहीं रहा है। वाइन को सुनिश्चित करने के लिए मुफ्त दे रहे मुफ्त आप भी देते हैं मुफ्त ये भी देते हैं नहीं हमारा ये हमारी बात को आप समझ सकते हैं रेवडी माटना मतलब जूट बोलना जूटी बात कहना अगर सारी बाते जो बोली है अर्विन केजरिवाल जी ने अ अनोस्तिवारी को सांसद रहने का कोई अदिकार नहीं है। मैं जतनी बातें कह रहा हूं। पानी माफ है दिली में, सब का पानी माफ है। वाइफाई लगा वुआ है, फ्री ईलाज मिलता है, यमणा जी साफ है। लोड़ी बाटना कब तक चलेगा ये मेरा कहना है हॉस्पीटल में आपके बच्चे इलाद नहीं कराएंगे आपको खासी भी होगी तो फाइव इस्टार में जाएंगे ठीक है संजे जी जवाब कीजिए